दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं ने-ने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी क्यों आपके लिए कमाई कर सकते हैं कील का अपना एक बाजार है यह रोच मरा के उपयोग के वस्तों में कहीं न कहीं उपयोग में बनी रहती है इसका उपयोग बिभिन लकडियों की बस्तू घरों में उपयोग होने वाले पॉट बल स्टेंड बिजली की वाइरिंग आदी अन्य किस्तानों पर इसका उपयोग किया जाता है इस बिजनस में लाब लोहे के बढ़ते घरते मूय पर निर्भर करता है फिर भी कील बनाने के बिजनस में लाब जादा है इसकी मांग हमेशा बनी रहने के करण ये बिजनस बहतरीं विकल्पों में से एक है तो फ्रेंड अगर आप लोग भी कोई बिजनस करना चाहते हैं तो आप लोग भी कील बनाने के बिजनस शुरू ठरू कर सकते हैं में जगा की आवशक्ता होगी ऐसदा में अब आप लोगों को बताउंगी इसके लिए अवे कौन से मेट्रिन की आवशक्ता होगी काम आने वाली आव rasa यहां वायर इसका परियोग करके विभिन तड़ों के कील बनाए जाते हैं, ये वायर अलग-अलग क्रॉस सेक्षन में पाये जाता है, इसलिए अपने द्वारा बनाई जाने वाले कील के अनुसार ही आप वायर खरीद लें अब मैं आप लोगों को बताऊंगी, कील बनाने के लिए हमें कौन सी मशिनरी की आउशकता होगी एक बार यदि ये मशिन बठा ली जाए तो एक लंबे समय तक कील बनाई जा सकती है, यहाँ मशिन पूरी तरो से स्वचालित होती है, जिससे आसाने से नियंत्रित और नियमित किया जा सकता है कील बनाने वाली मशिन की कीमत लगभग 3 लाग से 4 लाग में है, यह मशिन दो सेट में होती है, इससे लोहे की कील में जंक हट जाता है और नए चमकदार कील बनकर बाहर आती है प्रेंट्स, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कील बनाने की प्रोसेस के बारे में मसीन सवचालित होने की वज़ों से कील बनने की प्रक्रिया बहुत आसान हो जाती है मसीन के सामने वायर का डायल इस तरह से सेट किया जाता है कि बहुत घूम सके वायर का एक हिसा नेल मेकिंग मशीन में लगा दिया जाता है मसीन के चलने पर उस वायर से कील खुद बखुद बननी शुरू हो जाती है इसके बाद बनी हुई कीलों को पॉलिशिंग में डाला जाता है पॉलिशिंग से कीले नई दिखने लगती हैं इसमें लगड़ी की भूसी का प्रयोग होता है इसके बाद किसी तरह से लुंबिकेट का भी प्रयोग कर शकते हैं अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कील बनाने के बिजनेस के लिए हमें कुल कितने लागत की हावशकता होगी मशीन की कीमत तीन लाग से चाल लाग के करिक अब मैं आप बात करूंगी कील बनाने की पैकेजिंग के बारे में इसकी packaging के लिए जूट के बोरे का प्रियोग बहुत अच्छा होता है, कीलनों के लिए होती हैं, इसलिए plastic के bag के फटने का डर रहता है, packaging के समय बाजार में विविन hardware दुकारों में दिया जाने वाली मात्राओं का ज्यान में रखी, उन्हीं मात्राओं की 5 kg और 10 kg के packet आप लो पे दुकान में पहले इसकी केमर सस्ते दाम पे आपको रखनी चाहिए और मार्केट पकर जाने के बाद आप इसको बाजार की केमर पर अपना प्रोड़क्ट बेच सकते हैं, आठ घंटे रोज मसीन चलाने पर दिन भर में कम से कम 500 से 600 किलो के लिए बनाई जा सकती हैं, अगर अब हमारे चानल को पहनी बर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लूट किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तो इस वीडियो में इतना है, मुईट करता हूँ कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आइडियेस पहुँचे सबसे पहले आपके पार